हेलो स्टूडेंट्स, तो आज पढ़ लेते हैं bsc 2nd semester chemistry का एक most important topic Bragg equation. ये ब्रैग इक्वेशन होती क्या है, कहाँ इसका यूज होता है और इसको प्रूफ कैसे करेंगे, ये सब पढ़ने वाले हैं इस लेक्चर में। बस बोर्ड पे फोकस बनाए रखो। आई होप कि ये टॉपिक आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि टॉपिक बड़ा इजी होने वाला है। ठीक है, तो डालता हूँ मैं सबसे पहले हेडिंग ब्रैग इक्वेशन। क्या टॉपिक है हमारा? ब्रैग इक्वेशन। ठीक है, Bragg's Equation टॉपिक बड़ा इजी होने वाला है। इजी है सर, पता है बहुत इजी टॉपिक है, आप डरो मत इस टॉपिक को लेके, बहुत ही इजी टॉपिक है ब्रैग इक्वेशन। देखो सबसे पहले ना, जहां चित्र हो यानी कि जहां डायग्राम हो वहां डायग्राम बनाओ पहले आप। तो मैं देखो यहाँ पे बना रहा हूँ डायग्राम, तो कुछ मैंने एटम्स लिए हैं, ध्यान देना बराबर बराबर दूरी पे लो ताकि हम लोगों को मिस्टेक ना हो। तो कुछ एटम्स मैंने बना लिए हैं, ठीक है, ये मेरे पास लेयर फर्स्ट हो गई। ठीक है, इसके बाद सर बनाओ फिर एटम्स सेम सेम दूरी पर। ठीक है, फिर ये लेयर मेरे पास सेकंड हो गई। ठीक है सर, फिर एक लेयर और बना लो इसी टाइप से। अब जो ये बना रहा हूँ ना, ये पहला लेटिस प्लेन है, एल फोर लेटिस प्लेन, ये पहला लेटिस प्लेन है, ये सेकंड लेटिस प्लेन है और ये मेरे पास क्या थर्ड लेटिस प्लेन है। और जो ये लेटिस प्लेन होता है इनमें पार्टिकल यानी कि एटम्स होते हैं। एटम मतलब परमाणु होते हैं, पार्टिकल मतलब कण होते हैं, पार्टिकल ये एटम्स होते हैं इनमें कुछ इस टाइप से देखो ये वाले। ठीक है, ये सब पार्टिकल्स हैं ये। ठीक है, ऐसे ही थोड़ा सा बड़ा बना लो यार क्योंकि ज़्यादा घिचपिच सही नहीं है। इस टाइप से ऐसे ही इसका भी होगा। ठीक है, इसका भी तुम्हारे पास होगा। तो आप you know आप जानते हो कि यार यहाँ से और यहाँ तक की दूरी ये जो मेरे पास होती है ये रेडियाई होती है, आर होती है। ऐसे यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी कितनी होती है मेरे पास, रेडियाई आर हो गई। तुम जानते हो ना इस चीज़ के बारे में। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं कि भाई मेरे पास क्या है, एक एटम ये है, एक एटम ये है, इन दोनों एटम्स के नाभिक क्या होंगे, अलग अलग होंगे। ठीक है भाई, अब इन दोनों एटम्स के बीच की दूरी को यानी कि इन दोनों नाभिकों के बीच की दूरी को हम बॉन्ड लेंथ कहते हैं। ठीक है, अब ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई, त्रिज्या आर हो गई। फिर यहाँ से यहाँ तक की दूरी त्रिज्या आर हो गई। तो भाई अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की दूरी फाइंड करूंगा तो मेरे पास कितनी आ जाएगी, डी बराबर आ जाएगी टू आर। कितनी आ जाएगी बेटे, डी बराबर टू आर। और डी क्या होता है, डायमीटर होता है। तो आप बड़ी आसानी से यहाँ से आर का मान फाइंड कर सकते हो, बड़ी आसानी से आप यहाँ से एटम की त्रिज्या यानी कि रेडियस ऑफ एटम फाइंड कर सकते हो। कितना इजी टॉपिक है, ध्यान दो, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी आर, यहाँ से यहाँ तक की दूरी आर, तो डी बराबर टू आर। तो जब मैं आर का मान निकालूंगा तो मेरे पास डी बाई टू आ जाएगा। तो कुल मिलाकर हमें डी का मान फाइंड करना होगा। अगर डी का मान फाइंड हो गया तो हम किसी भी एटम की रेडियाई फाइंड कर सकते हैं, यानी कि रेडियस फाइंड कर सकते हैं। और यार इस डी का मान फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, this is a Bragg equation ही हमें प्रूव करनी पड़ेगी, है नहीं। और डी होता क्या, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी, एक लेटिस प्लेन ये है, एक लेटिस प्लेन ये है, इन दोनों के बीच की दूरी कितनी होती है मेरे पास, इसको मैं इरेज करके लिख देता हूं बेटे यहाँ पे डी कितनी होती है मेरे पास, डी ये डिस्टेंस होती है, इन दोनों एटम्स के बीच की दूरी कितनी होती है, डिस्टेंस डी होती है आपके पास। ये हमें फाइंड करनी है ब्रैग इक्वेशन की सहायता से, ठीक है। अब बात ये आती है, इसको मैं कर देता हूँ इरेज क्योंकि इसके हमारे पास कोई काम नहीं है, ठीक है। चित्र हमारे पास बना हुआ है, डरो मत, घबराओ मत, क्योंकि टॉपिक बड़ा ईजी है, ठीक है नहीं। तो सबसे पहले देखो ब्रेग ने, किसने, ब्रेग ने एक्स किरणों का यूज क्रिस्टल की इंटरनल स्ट्रक्चर का अध्ययन करने में किया। किसका, एक्स किरणों का यूज, यानी कि ब्रैग इक्वेशन में एक्स किरणों का यूज होता है। अब कैसे होता है वो भी देख लेते हैं। पहले मैं एक लाइन लिख देता हूँ कि भाई, क्योंकि हमें पेपर में लिख के आना तो थ्योरी चाहिए होगी हमें यार, बिना थ्योरी के कैसे नंबर मिल जाएंगे आपको। तो देखो ब्रेग ने, किसने, ब्रेग ने, ध्यान देना, ब्रेग ने एक्सरे का यूज, एक्सरे मतलब एक्स किरणों का, एक्स रेज का यूज, ठीक है सर, ब्रेग ने एक्सरे का यूज किस लिए करा, क्रिस्टल की, किसकी, क्रिस्टल की इंटरनल स्ट्रक्चर, ठीक है, इंटरनल स्ट्रक्चर, क्रिस्टल की इंटरनल स्ट्रक्चर, ठीक है, का अध्ययन करने में किया, का अध्ययन करने में किया, का अध्ययन करने में किया, करने में किया, ठीक है सर, का अध्ययन करने में किया, ठीक है। देखो ब्रेग ने एक्स किरणों का यूज क्रिस्टल की इंटरनल स्ट्रक्चर का अध्ययन करने में किया। अब एक्स किरणों का क्यों यूज किया भाई, और भी तो किरणें आती हैं उनका यूज कर लेते हैं भाई, गामा आती हैं, सूक्ष्म तरंगें आती हैं, अवरक्त विकिरण आता, उनका यूज कर लेते, तो हमें एक्स किरणों की क्यों जरूरत पड़ी, क्योंकि आप जानते हो कि यार एक्स किरणों का तरंग दैर्ध्य जो होता है वो बहुत कम होता है। आपने पढ़ रखा है E R equal to S C by lambda, ठीक है, ई बराबर एस सी बाई लैम्डा। और अगर मैं बात करूंगा विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम की, ठीक है, तो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में गामा किरणों के बाद दूसरे नंबर पे कौन सा आता है, एक्सरे किरणें आती है, जिनका वेवलेंथ सबसे कम होता है, उतनी होता गामा किरणों का सबसे कम, उससे थोड़ा सा ज़्यादा होता है एक्स किरणों का। तो एक्स किरणों का जो वेवलेंथ होता है, यानी कि वेव की लंबाई, वेवलेंथ मतलब तरंग दैर्ध्य बहुत कम होता है, जिसकी वजह से इनकी एनर्जी कैसी होती है, हाई होती है, पावर कैसी होती है, बहुत ज़्यादा होती है, और बड़ी आसानी से ये जो एक्सरे होती हैं वो इस क्रिस्टल के भीतर प्रवेश कर सकती हैं। कहते नहीं है भाई एक्सरे करवा के लेगा, एक्सरे मतलब एक्स किरणें बोलते हैं कि भाई जैसे कोई एक्सीडेंट हुआ, वहाँ पे किसी व्यक्ति का हाथ टूट गया, हड्डी फ्रैक्चर हो गई, तो उस हड्डी की जांच करवाने के लिए एक्सरे करवाने भेजते हैं, तो आपको जो प्लेट मिलती है उसको बोलते हैं हम फोटोग्राफिक प्लेट, और उस पर एक्सरे ले लिया जाता है। इसका मतलब यह है कि एक्स किरणें हमारी बॉडी में पार हो जाती हैं, है ना। तो हमारी बॉडी की जो इंटरनल स्ट्रक्चर होती है वो दिखाती है एक्सरे, तभी तो हमारा एक फोटोग्राफ मिल जाता है आपकी हड्डी टूटी है अंदर से या नहीं टूटी है। समझ में आ रहा ना ये वाला पॉइंट? तो समझने की कोशिश करो। तो एक्सरे जो होती है हमारी बॉडी के अंदर यानी कि इंटरनल स्ट्रक्चर के अध्ययन में एक्सरे का यूज करते हैं हम लोग, यानी कि ब्रेग ने यही काम करा। मैंने यही लाइन लिखी है कि ब्रेग ने एक्स, एक्सरे का जो यूज है वो क्रिस्टल की इंटरनल स्ट्रक्चर का अध्ययन करने में किया, ठीक है।
क्यों किया? क्योंकि इसकी वेवलेंथ कम होती है और एनर्जी कैसी होती है, ज़्यादा होती है, यानी कि पावर कैसी होती है, ज़्यादा होती है, और किसी भी बॉडी यानी कि किसी भी क्रिस्टल के भीतर प्रवेश करने की ये क्षमता रखती है। अब बात ये आती है कि Bragg Equation की सहायता से हम करते क्या है भाई, Bragg Equation की सहायता से दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी फाइंड की जाती है, यानी कि जो डी है वो क्या है, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी है, ठीक है। तो Bragg Equation की सहायता से पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या है मेरे पास बेटे, Bragg Equation, Bragg equation की सहायता से, ठीक है भाई, Bragg Equation की सहायता से, Bragg Equation की सहायता से, ठीक है, दो लेटिस प्लेन, जालक तल बोलते हैं इसको हिंदी में, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी ज्ञात की जाती है, बीच की दूरी ज्ञात की जाती है, दूरी ज्ञात की जाती है, ठीक है, ये होता है, यानी कि Bragg Equation की सहायता से दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी ज्ञात की जाती है। अब देखो करते हैं इसका प्रूफ। प्रूफ का मतलब यह है कि भाई मैं यहाँ पर एक लेयर खींच देता हूँ, पूरी की पूरी लेयर बनाओ, ध्यान देना इस लेयर में एटम्स होते हैं, इस लेयर में ये वाले क्या है मेरे पास एटम्स है, ये देखो ये इस सब मैंने एटम्स को मिला दिया क्योंकि लेयर में एटम्स है, लेटिस प्लेन में क्या होते हैं मेरे पास एटम्स होते हैं। अगर लेटिस प्लेन नहीं पढ़ा तो पढ़ लेना उस चीज़ को, ठीक है। तो अब देखो जरा लेयर वन, लेयर टू, लेयर थ्री है भाई मेरे पास। अब क्या होता है कि भाई एक्सरे का एक बीम गिरा दो इसके ऊपर, इस पॉइंट पे गिराऊंगा मैं, देखो ठीक है भाई, एक्सरे का देखो एक बीम गिरा रहा हूं मैं, ध्यान देना, ये ये इसका नाम दे दिया मैंने जी डैश, ऐसे ये इस पे गिरा दिया मैंने, है ना, इसका नाम दे दिया मैंने कितना जी। तो कहने का मतलब ये है कि पहले मान ले, देखो ये मैंने एक्सरे का बीम गिराया, इसको बोलते हैं हम incident, incident, incident x-ray, incident x-ray. पहले यार थोड़ी सी कथा लिख लो इसकी। तो L1 माना L1, L2, L3 क्या है, ये लेटिस प्लेन है, किसके, क्रिस्टल के लेटिस प्लेन है, और वो भी क्या है, समांतर, लंबा समांतर है। पहले ये लाइन लिख लो आप। देखो अगर मैं प्रूफ करूंगा इसका तो प्रूफ आप लिख सकते हो उत्पत्ति, ठीक है, प्रूफ कर सकते हो। तो प्रूफ का मतलब यहाँ पर ये होगा, देखो माना L1 comma L2 comma L three और भी होंगी, इसके बाद में एल फोर, एल फाइव बहुत सारी होती हैं, बहुत सारे लेटिस प्लेन होंगे आदि, ठीक है, आदि क्रिस्टल के, क्रिस्टल के समांतर लेटिस प्लेन है, क्रिस्टल के समांतर क्या है, ये लेटिस प्लेन है, लेटिस प्लेन है, ध्यान देना क्रिस्टल के समांतर लेटिस प्लेन है, ठीक है, जिनमें एटम स्थित हैं, जिनमें क्या है, पार्टिकल बोल दो या एटम्स बोल दो, जिनमें एटम स्थित हैं, ठीक है। दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी कितनी है मेरे पास, स्मॉल डी है। दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी, दो लेटिस दो लेटिस, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी, के बीच की दूरी कितनी है बेटे, बीच की दूरी स्मॉल डी है, कितनी है, स्मॉल डी है, ठीक है, मिल गई मुझे। दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी कितनी है, स्मॉल डी है, ठीक है सर। इतनी थ्योरी समझ में आई, क्योंकि लिख के आना, ये नोट्स हैं आपके, कहीं आपको किताबें खोलने की जरूरत नहीं है, यही क्या है आपके नोट्स होते हैं, ठीक है नहीं। तो दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी मुझे कितनी मिली है, स्मॉल डी मिली है, ठीक है सर। दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी स्मॉल डी मिल गई मुझे। अब इसके बाद में क्या बताना चाहते हैं वो देखो जरा ध्यान से। अब क्या होता है, एक x ray beam G G dash, एक x ray beam G G dash theta कोण पर क्रिस्टल के प्लेन पर क्या होता है, गिराया जाता है। एक x ray beam G G dash, beam मतलब जिनमें बहुत सारी प्रकाश किरणें होती हैं, यानी कि प्रकाश किरणें के समूह को हम बीम कहते हैं। देखो एक एक्सरे बीम, कौन सा बीम, एक एक्स रे बीम, ध्यान देना, एक एक्सरे बीम, ठीक है भाई, एक एक्सरे बीम, क्या नाम है इसका, G G dash, crystal plane पर, यानी कि जालक तल, क्रिस्टल तल पर, क्रिस्टल प्लेन पर, ठीक है, कौन से कोण पे, थीटा कोण पर, थीटा कोण पर गिराया जाता है, ठीक है सर, थीटा कोण पर गिराया जाता, बहुत बढ़िया, ठीक है, ध्यान देना जरा। एक x ray beam G G dash crystal plane पर थीटा कोण पर गिराया जाता, गिरा दिया, बहुत बढ़िया गिरा दिया। अब क्या होगा, इसका पर्सनल नाम दे दो, इसका नाम दे दिया मैंने वी, इसका नाम दे दिया मैंने डी, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है। अब क्या होगा देखो, ये बीम आया मेरे पास, आया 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 और प्लेन पे गिर गया। अब जैसे ही गिरा तो इसका होगा रिफ्लेक्शन, क्या होगा रिफ्लेक्शन मतलब परावर्तन होगा। ये वाली किरण जो आ रही है ये टकरा के निकल लेगी इधर को, कुछ इस फॉर्म में, मस्ती में बिल्कुल चली गई। तो ये हो गया मेरे पास एच डैश, और ये आएगी तो ये भी किरण क्या होगी, मस्ती में टकरा के ये भी इसी फॉर्म में निकल लेगी आगे। लो साहब ये भी निकल ली, ठीक है नहीं। इसका नाम हो गया मेरे पास, खाली मैंने बोल दिया एच, जी है तो मैंने एच बोल दिया, इसको मैंने एच डैश बोल दिया है ना। तो ये होता है तुम्हारे पास रिफ्लेक्टेड, इसका नाम क्या है, रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड एक्सरे, ठीक है, ध्यान देना ये रिफ्लेक्टेड एक्सरे है, यानी कि परावर्तित एक्सरे है, है ना। तो अब देखो, ठीक है भाई, अब मैं आगे बात करता हूँ इसके बारे में थोड़ा सा। जी डैश क्रिस्टल प्लेन पर थीटा कोण पर गिराया जाता है, गिर गई, ठीक है। जो लेयर वन यानी कि लेटिस प्लेन एल वन से कितने कोण पे, थीटा कोण पर बी एच डैश दिशा में परिवर्तित हो जाती है, यानी कि कुछ भाग इस बीम का कुछ भाग, ठीक है, इस बीम का कुछ भाग लेयर एल वन से, आप बोल सकते हो लेटिस प्लेन एल वन से बी एच डैश दिशा में परिवर्तित हो जाता है, यानी कि इस बीम का कुछ भाग, इस बीम का कुछ भाग जो होता है, इस बीम का कुछ भाग एल वन से थीटा कोण पर, थीटा कोण पर B H, B H dash दिशा में परिवर्तित हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। अरे बड़ा इजी टॉपिक है, घबराओ मत यार, हो गया। तथा कुछ भाग जो होता है वो लेयर एल टू से थीटा कोण पर डी एच दिशा में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। तब मैं ये लाइन भी लिख दे रहा हूँ, कुछ भाग जो होता है जहाँ पर तथा, तथा कुछ भाग, तथा कुछ भाग, ठीक है, एल टू से, ठीक है, थीटा कोण पर, कितने कोण पर, थीटा कोण पर डी एच दिशा में, डी एच दिशा में परिवर्तित हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। बहुत बढ़िया, ठीक है नहीं। तो यहाँ तक मेरे पास इसकी कथा पूरी हो गई। पेपर में लिख के आना, बड़े अच्छे नंबर मिलेंगे आपको, है ना। तो मैं कर देता हूँ इसको इरेज, शायद आपने लिख लिया होगा, ना लिखा हो तो स्क्रीनशॉट लेके इसको उतार लेना आप। तो इसको कर देता हूँ मैं इरेज, क्योंकि इसका हमारे पास कोई काम नहीं बचा है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखो जरा से करके, अब देखो मैंने लिख दिया कि भाई डी एच दिशा में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है, यानी कि कुछ भाग एल टू से थीटा कोण पर डी एच दिशा में परिवर्तित हो जाता है। चलो हो जाती है, हो जाता कर दे रहा हूँ मैं, हो जाता है। अब देखो जरा इसमें ये देखो कि पथ डिफरेंट कितना है। देखो ये रेखा बड़ी है, यानी कि ये वाली रे बड़ी है या ये वाली रे बड़ी है, इन दोनों में से कौन सी रे बड़ी है, दिमाग लगाओ जरा एक बार, इन दोनों में से कौन सी रे बड़ी है, ये वाली या ये वाली। तो हमें नीचे वाली रे बड़ी दिखाई दे रही है, क्योंकि ये इतनी डिस्टेंस ज़्यादा ट्रेवल करेगी, ये इतनी डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का अंतर पड़ेगा। ऐसी इसमें देखो ये वाली डिस्टेंस छोटी है, ये वाली डिस्टेंस बड़ी है, तो मैं क्या करूँगा, इन दोनों की जो डिस्टेंस होगी वो मेरे पास ये हो जाएगी, यानी कि ये किरण बड़ी है, ये वाली किरण, ये किरण छोटी है, और ये वाली किरण कैसी है हमारे पास, बड़ी है। तो इन दोनों किरणों के बीच की दूरी मेरे पास यानी कि इतनी हो जाएगी, इतना पथ डिफरेंट आएगा, इसको बोलते हैं पथ डिफरेंट, कि इस रे और इस रे में कितना पथ डिफरेंट है, इतना डिफरेंट है, इतना फालतू पथ आ गया। ऐसी इस रे और इस रे में कितना पथ डिफरेंट है, इतना पथ डिफरेंट हो गया मेरे पास। इसका नाम दे दो ए बी और ये हो गया मेरे पास सी, ठीक है नहीं। अब ये वाला डी है तो ये वाला भी तो भाई मेरे पास डी होगा, ये भी तो मेरे पास क्या होगा, डी होगा, ठीक है साहब। इसका एंगल नाम दे दो थीटा, क्या दोगे तुम, थीटा, और इधर भी क्या होगा मेरे पास, थीटा, ये भी एंगल कौन सा होगा मेरे पास, थीटा होगा, ठीक है साहब। अब देखो हो जाता तब मैं लिख रहा हूँ आगे, तब, ठीक है सब बताओ जरा, तब मैं, तब का मतलब, तब देखो त्रिभुज ए बी डी में, ठीक है, तब त्रिभुज ए बी डी में, ठीक है, आपने पढ़ रखा ना साइन थीटा, साइन थीटा बराबर कितना होता है, लंब बटा कर्ण। हाई स्कूल में त्रिकोणोमेट्रिक चैप्टर नंबर एट है, बहुत ज़्यादा दे रखा है इसके बारे में। तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण, तो सामने वाली भुजा लंब और सबसे बड़ी भुजा कर्ण, तो लंब बटा कर्ण, लंब कितना मेरे पास ए डी है, ठीक है भाई, और कर्ण कितना है मेरे पास, कर्ण है मेरे पास डी, कर्ण कितना है मेरे पास, यहाँ से यहाँ तक की दूरी डी हो गई तुम्हारे पास, ठीक है। अब ये भाग वाला काय में आ जाएगा, गुणा में आ जाएगा, तो ए डी बराबर आ गया मेरे पास D sine theta, D sine theta. इसी प्रकार अगर मैं लूँ ठीक है भाई, इसी प्रकार, इसी प्रकार आप निकाल सकते हो। देखो सी डी की वैल्यू, सी डी की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी तुम्हारे पास, डी साइन थीटा। बात एक है, इसी प्रकार C D R equal to D sine theta, D sine theta. अब निकाल लेंगे हम टोटल पथ डिफरेंट कितना हो गया। पहले हमने ए डी निकाल लिया, ये पथ डिफरेंट है, पथ मतलब पथांतर, ये भी तुम्हारे पास क्या पथ डिफरेंट है, पथांतर हो गया। अब टोटल पथ डिफरेंट कितना हुआ वो और फाइंड कर लेता हूं मैं। तो टोटल पथ डिफरेंट, टोटल पथ डिफरेंट आर इक्वल टू हो जाएगा मेरे पास A D plus C D, A D plus C D. अब भैया ए डी की वैल्यू कितनी है साहब, ये डी साइन थीटा। अच्छा सी डी की वैल्यू कितनी है यार, ये भी डी साइन थीटा। तो भाई कितना हो गया मेरे पास, टू डी साइन थीटा हो गया। बहुत बढ़िया। इक्वेशन नंबर फर्स्ट, इसको करते हैं इरेज, क्योंकि इसका अब हमारे पास कोई यूज़ नहीं है, आपने लिख लिया होगा इस चीज़ को। ठीक है, आ गया two D sine theta complete. अब आता है तुम्हारे पास फोर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए, यानी कि इंटरफेरेंस मतलब होता है तुम्हारे पास रचनात्मक व्यतिकरण के लिए। रचनात्मक व्यतिकरण के लिए मैं लिख दे रहा हूँ उस लाइन को, फोर कंस्ट्रक्टिव, फोर कंस्ट्रक्टिव इंटर, ठीक है, इंटरफेरेंस, यानी कि इसको बोलते हैं रचनात्मक, इसको बोलते हैं हम व्यतिकरण। रचनात्मक व्यतिकरण के लिए जो मेरे पास पथ डिफरेंट आता है बेटे, पथ डिफरेंट आएगा, वो आएगा पथ डिफरेंट जो आएगा मेरे पास वो आएगा एन लैम्डा। क्या आएगा मेरे पास, N lambda. Equation number second, compare between equation first and second. ठीक है, समीकरण एक और दो की क्या कर दोगे आप, तुलना कर दो। तुलना करने पे क्या मिलेगा, ये भी मेरे पास पथ डिफरेंट है, ये भी मेरे पास क्या पथ डिफरेंट है, तो दोनों कैसे हो जाएंगे हमारे पास आपस में बराबर हो जाएंगे। ठीक है, ध्यान देना इस लाइन पे। ठीक है भाई, तो एक समीकरण एक और दो की तुलना करने पर, ठीक है भाई, समीकरण एक व दो की क्या करने पर, की तुलना कर दो, तुलना करने पर। ठीक है सर, तुलना करोगे तो तुलना करने पर हमें क्या मिलेगा, मिलेगा देखो ये भी टोटल पथ डिफरेंट है और ये भी पथ डिफरेंट है, तो एन लैम्डा और टू डी साइन थीटा ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, तो ये मेरे पास आ जाएगा N lambda equal to, N lambda equal to कितना आ जाएगा मेरे पास, N lambda equal to two D sine theta, two D sine theta. और यही क्या है मेरे पास, this is a Bragg equation. ये क्या है मेरे पास, this is a Bragg equation, इसको बोला जाता है Bragg equation. This is a Bragg equation, this is a क्या मेरे पास ये, this is a Bragg equation. ध्यान देना है क्या ये Bragg's Equation है मेरे पास ये वाली। ठीक है, this is a Bragg equation. अब बात यहाँ ये आती है, मैंने तुम्हें ये नहीं बताया कि एन क्या है और लैम्डा क्या है, तो मैं लिख दे रहा हूँ जहाँ, जहाँ मेरे पास एन क्या है बेटे, एन क्या है मेरे पास, इसको बोलते हैं हम ऑर्डर ऑफ रिफ्लेक्शन, या बोलते हैं इसको इंटीजर। क्या बोलते हैं इसको हम, इंटीजर भी होता है हमारा ये इंटीजर। ठीक है, इंटीजर, इसके जो अंक होंगे वो one two three dot dot dot, या बोलता हूँ उसको मैं ऑर्डर ऑफ रिफ्लेक्शन या ऑर्डर ऑफ रिफ्लेक्शन बोला जाता है इसको, रिफ्लेक्शन, ऑर्डर ऑफ रिफ्लेक्शन यानी कि परावर्तन की कोटि, परावर्तन की कोटि बोला जाता है, या बोल दिया मैंने इंटीजर वन टू थ्री, ठीक है नहीं, या फिर ऑर्डर ऑफ रिफ्लेक्शन। और जो मेरे पास लैम्डा होता है ये होता है वेवलेंथ ऑफ एक्सरे, क्या होता है ये, वेवलेंथ ऑफ एक्सरे, किसकी, एक्सरे की तरंगदैर्ध्य, ठीक है, लैम्डा बराबर। अब देखो this is a, this is a Bragg equation है, और एन मैंने बता दिया तुम्हें, एन का पता चल गया आपको कि एन क्या है, एन आपके पास क्या है, इंटीजर, या बोल दोगे आप इसको ऑर्डर ऑफ रिफ्लेक्शन। लैम्डा क्या है मेरे पास, वेवलेंथ ऑफ एक्सरे, ठीक है नहीं। अब यहाँ पे क्या है, थीटा का मान पता नहीं है, इसका मान नहीं पता होता, इसका मान नहीं पता होता, लेकिन थीटा का मान आपको फाइंड करना होता। तो थीटा का मान ज्ञात होने पर आप डी का मान ज्ञात कर सकते हो, यानी कि इस समीकरण की सहायता से, इस समीकरण की, इस समीकरण की सहायता से, सहायता से थीटा का मान ज्ञात होने पर, थीटा का मान क्या होने पर, ज्ञात होने पर, थीटा का मान ज्ञात होने पर डी का मान, डी का मान ज्ञात किया जा सकता है, किया जा सकता है। बस छोटी सी एक क्वेश्चन थी वो मैंने पूर्ण करवा दी है। चित्र बन गया आपके पास, पेपर में आए बढ़िया करके लिख के आना, बना के आना, चित्र साफ सुथरा एकदम, ठीक है नहीं, पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे आपको। तो एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक था ब्रैग इक्वेशन। अब याद हो गई होगी कि ब्रैग इक्वेशन होती क्या रियलिटी में, क्या होती है, एन लैम्डा बराबर two D sine theta, N lambda बराबर टू डी साइन थीटा किस काम में आती है भाई, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी, ध्यान देना डी क्या है, दो लेटिस प्लेन के बीच की दूरी ज्ञात करने के काम में आती है। और ब्रैग ने अपनी ब्रैग इक्वेशन में एक्स किरणों का यूज़ क्यों करा, क्योंकि उसकी एक्स किरणों की वेवलेंथ कम होती है और जो उसकी पावर होती है वो ज़्यादा होती है और बड़ी आसानी से किसी भी पदार्थ के भीतर वो प्रवेश कर जाती है, ठीक है नहीं। तो ध्यान देना, तो एक्स किरणों का यूज़ हम कहाँ करते हैं, अ, किसी क्रिस्टल की इंटरनल स्ट्रक्चर के अध्ययन में हम एक्स किरणों का यूज़ करते हैं। तो पूरे की पूरी ब्रैग इक्वेशन निपटा दी मैंने, और आप भी इसको सही करके याद करना, बढ़िया करके दो दो तीन तीन बार लिखना, रिवीजन करना सही करके, तब आपको ये याद होगी कंप्लीटली। अब मिलते हैं ऐसे नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। थैंक्स।